हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ जिसका सब्जेक्ट है mathematics, इसकी वर्कशीट नंबर 32 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 22 September 2020। आज की वर्कशीट में नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं, इंट्रोडक्शन टू Trigonometry. कई बच्चों को ये चैप्टर से बहुत डर लगता है, है ना, कि Trigonometry नहीं आती है। तो आज की वर्कशीट में सिर्फ इंट्रोडक्शन है, तो अगर आप वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे ना तो आपको Trigonometry ऑलमोस्ट क्लियर एकदम समझ आ जाएगी अच्छे से, क्योंकि कुछ tricks हैं इस Trigonometry की जो हमें पता होनी चाहिए। अगर वो tricks हमें पता है ना तो Trigonometry आसान है, ऐसी कोई मुश्किल चैप्टर नहीं है वो। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आपकी एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 8 है। ये वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि ये चैप्टर मैंने आपको पूरा एनसीईआरटी से करा रखा है, प्लस सपोर्ट मटेरियल से भी हमने ये पूरा चैप्टर कर रखा है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से ये chapter NCERT and support material से कर सकते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं। क्या है ये introduction to Trigonometry, relationship between the ratios. यहाँ लिखा है रेशियोज के बीच में रिलेशनशिप, देखते हैं क्या है। देखो यहाँ आपसे क्या कह रहा है, Trigonometry is the study of relation formed between the angles and side of a right angle triangle. The ratio of these side on the basis of the angle of right triangle is called trigonometry ratios. क्या कह रहा है, Trigonometry रेशियोज क्या होती हैं? एक वो स्टडी, किसकी स्टडी करना, वो रिलेशन की स्टडी करना एंगल और साइड के बीच में, वो भी कौन सी, किस, कौन सा एंगल और साइड, एक राइट एंगल ट्रायंगल के एंगल और साइड के बीच में जो रिलेशन होता है, जब हम उसे स्टडी करते हैं तो वही हमारा कुछ है Trigonometry. ठीक है, तो जो लिखा है आगे, the ratio of this side on the basis of angle of a right triangle is called trigonometry ratios. तो कुछ रेशियोज आपको यहाँ पर बता रखे हैं, जैसे रेशियोज होती कौन कौन सी है, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा। ठीक है, तो अगर मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ देखूं तो जो कि यहाँ पर ये बना हुआ है आपके पास, देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल यहाँ है 90 डिग्री का। तो आपको ये तो पता होगा कि जब भी राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो उसमें एक पाइथागोरस थ्योरम लगती है, और वो थ्योरम होती क्या है, हाइपोटेन्यूज का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। और हाइपोटेन्यूज होता कौन सा है, 90 के जस्ट सामने वाली साइड को हम क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। ठीक है, तो 90 के सामने यही वाली है, तो ये हो जाएगा मेरा एच। क्लियर है यहाँ तक? ये मेरा पी है परपेंडिकुलर और ये मेरा बेस है बी। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा, ये तो हमने पाइथागोरस थ्योरम में कर रखा है। अब सिर्फ इसी ट्रायंगल की हेल्प से ना और इन तीनों से पी बी एच से ही हम ये Trigonometry रेशियोज निकाल लेंगे सारी। तो देखो साइन थीटा लिखा है पी अपॉन में एच, कॉस थीटा लिखा है बी अपॉन में एच। ये पी का मतलब परपेंडिकुलर है, एच का मतलब हाइपोटेन्यूज है, बी का मतलब बेस है। ठीक है, शॉर्ट में लिखा हुआ है, आप भी शॉर्ट में लिख सकते हैं एग्जाम में। उसके बाद टेन थीटा है पी अपॉन में बी, कॉस कॉसेक थीटा है एच अपॉन में पी, सेक थीटा है एच अपॉन में बी और कॉट थीटा है पी अपॉन बी अपॉन में पी।
ठीक है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि ये सब, ये पूरी जो टेबल बनी हुई है ना, ये आपको याद करनी है, तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए इसको याद करना कि कब पी अपॉन में एच है, कब बी अपॉन में एच है, कब बी अपॉन में पी है, नहीं हो पाएगा याद, है ना, क्योंकि अभी इस चैप्टर में और भी बहुत सारे फॉर्मुलेज हैं। तो इसकी एक शॉर्ट ट्रिक बता देती हूँ मैं आपको, तो आप उससे याद रखिएगा, ठीक है। जब भी आप Trigonometry का कोई भी क्वेश्चन करें, ठीक है, किसी भी पेज पे आप जब भी क्वेश्चन करते हैं तो हमेशा पेज के साइड में, बिल्कुल साइड में आपको एक चीज लिखनी है। वो क्या लिखनी है यहाँ पर, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। शॉर्ट फॉर्म लिखनी है, पूरा मत लिखना जो मैंने बोला है, ठीक है, वरना नहीं कर पाओगे ये क्वेश्चंस को। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये लिखना है पेज के साइड में। जब भी Trigonometry के क्वेश्चन करो ना, बस ये लिख लो, इतना तो आप याद कर सकते हो, बहुत छोटा सा एक सेंटेंस है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो उसके सबके फर्स्ट लेटर, इनिशियल लेटर्स मैंने यहाँ पर लिख दिए, ठीक है। अब देखो ये है क्या जो ये इनिशियल लेटर्स लिखे हैं, आप देख लो ये जो लेटर्स है ना, सिर्फ पी एच और बी ही दिख रहा है। तो पी का मतलब परपेंडिकुलर है यहाँ, पंडित नहीं है, ठीक है। बी का मतलब बेस है यहाँ पर और एच का मतलब हाइपोटेन्यूज है यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करना है आपको, ये है साइन, ये है कॉस, ये है tan. Sine theta, cos theta, tan theta ऊपर है, ठीक है। नीचे जस्ट इसके नीचे इनके अपोजिट होते हैं, पहले हम उसको समझ लें फिर आगे का ये कंटिन्यू करते हैं। तो देखो जो ये साइन थीटा है ना और ये कॉसेक थीटा है, आप देख लो ये पी अपॉन एच है, यहाँ एच अपॉन पी है, ये तो उल्टा ही तो लिखा हुआ है। मैं ये कह सकती हूँ कि रेसिप्रोकल लिखा हुआ है, कह सकती हूँ ना रेसिप्रोकल। इसका मतलब साइन थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है ना, उल्टा जो होता है वो होता है कॉसेक थीटा, ठीक है। उसी तरीके से कॉस थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है ना, वो होता है सेक थीटा। तो कॉस थीटा को मैं ये भी लिख सकती हूँ वन अपॉन में सेक थीटा, ठीक है, उसका उल्टा कर दो। एंड टेन थीटा का जो होता है वो होता है कॉट थीटा। इसका मतलब अगर मुझे तीन याद हो गए तो बाकी के तीन मैं आसानी से निकाल सकती हूँ, उनको पलट के निकाल सकती हूँ ना। तो तीन मैंने ऊपर लिख दिए हैं साइन कॉस और टेन, तो बाकी के तीन फिर नीचे लिख दो, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिख देते हैं, इसको हटा देते हैं पहले ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो आपको। तो यहाँ आ जाएगा कॉसेक आपके पास, यहाँ आ जाएगा सेक और यहाँ आ जाएगा कॉट। मैंने इनकी शॉर्ट फॉर्म्स नहीं लिखी है ताकि आपको ये याद रहे, इसीलिए नहीं लिखी है। साइन कॉस टेन लगभग सबको याद होता ही है, ठीक है। तो साइन का उल्टा है कॉसेक, कॉस का उल्टा है सेक, टेन का उल्टा है कॉट। साइन अब आप इससे बना सकते हो, देखो साइन है तो लिखोगे पी अपॉन में एच, पी और एच है। कॉसेक है तो नीचे से ऊपर चलो एच अपॉन में पी, कॉस है तो बी अपॉन में एच, सेक है तो नीचे से ऊपर एच अपॉन में बी, टेन है तो पी अपॉन में बी, कॉट है तो नीचे से ऊपर बी अपॉन में पी। यही बन गई आपकी पूरी टेबल। याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक सेंटेंस याद करना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसके सिवा कुछ भी याद नहीं करना है। कॉपी के पेज पे अगर साइड में ये लिखते रहोगे तो ये भी याद हो जाएगा।
क्लियर ये टेबल यहाँ तक? चलिए अब यहाँ पर जो रिलेशनशिप मैंने आप लोगों को अभी बताया कि साइन जो है वो कॉसेक का है उल्टा है, कॉसेक जो है वो साइन का उल्टा है, सेक जो है वो कॉस का उल्टा है, कॉस जो है वो सेक का उल्टा है, टेन जो है वो कॉट का उल्टा है और कॉट जो है वो टेन का उल्टा है। वही सारा रिलेशन यहाँ पर आपके पास इस टेबल के अंदर लिखा हुआ है। तो मैं कॉस थीटा को वन अपॉन सेक थीटा लिख सकती हूँ, सेक थीटा को वन अपॉन कॉस थीटा लिख सकती हूँ, साइन थीटा को वन अपॉन कॉसेक थीटा लिख सकती हूँ, कॉसेक थीटा को वन अपॉन साइन थीटा लिख सकती हूँ, टेन थीटा को वन अपॉन कॉट थीटा लिख सकती हूँ और कॉट थीटा को वन अपॉन टेन थीटा लिख सकती हूँ। क्लियर यहाँ तक? चलिए अब यहाँ पर लिखा है स्पेशल केस। तो स्पेशल केस क्या है देखो यहाँ पर आप ना अभी तक हमने ये जाना कि हम टेन थीटा को वन अपॉन कॉट थीटा लिख सकते हैं, बिल्कुल सही है, ये हम लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये नहीं लिख सकते, लेकिन ना हम टेन थीटा को पता है एक और चीज लिख सकते हैं, वो क्या लिख सकते हैं, वो हम लिख सकते हैं साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ये भी एक फॉर्मूला होता है। तो टेन थीटा होता क्या है, साइन अपॉन में कॉस होता है। अगर आपको ये याद करने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो आप उस इससे भी निकाल सकते हैं। पी अपॉन में एच आपके पास साइन थीटा होता है और कॉस थीटा आपके पास होता है बी अपॉन में बी अपॉन में एच होता है, ठीक है। एक सेकेंड एक सेकेंड शायद गलत लिख दिया है, हम्म ये होता है। तो साइन अपॉन कॉस जब आप करोगे ना तो पी अपॉन में एच और यहाँ बी अपॉन में एच करोगे, रेसिप्रोकल जाके वो टेन थीटा ही निकल के आएगा। इतना लेंदी एक्सप्लेनेशन करने की कोई जरूरत नहीं है आपको, सीधा सीधा याद कर लीजिए कि टेन थीटा जो है वो साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा होता है, एक छोटा सा ही तो फॉर्मूला है। अब बाकी जब हम क्वेश्चंस में अप्लाई करेंगे ना तो ये बहुत आसानी से हमें याद हो जाएंगे, ऐसा नहीं है कि ये याद नहीं हो पाएंगे, ठीक है। चलिए एक मैंने इसकी ट्रिक की वीडियो बना रखी है पूरी, जिसमें मैंने आपको Trigonometry के जितने भी फॉर्मुलेज होते हैं पूरे चैप्टर में जितने भी होते हैं वो आपको शॉर्ट ट्रिक से सारे समझा रखे हैं। लिंक मैं दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वो भी एक बार जरूर देख लीजिएगा, जिनको Trigonometry से थोड़ा डर लगता है, ठीक है, तो उनके लिए थोड़ा आसान हो जाएगा। चलिए आ जाते हैं हम एग्जाम्पल पे। एक एग्जाम्पल हमें दे रखा है यहाँ, In a right angle triangle, sin theta is equals to 24 upon 25. Find all the trigonometry ratios for the triangle. कह रहे एक राइट ट्राइंगल है आपके पास जिसमें साइन थीटा आपको दे रखा है 24 अपॉन 25, बाकी की Trigonometry रेशियोज आपको निकालनी है, बाकी बची कौन कौन सी, टोटल सिक्स रेशियोज होती है। साइन दे दिया है तो कॉस बचा है, सेक बचा है, कॉसेक बचा है, टेन बचा है एंड कॉट बचा है, तो ये आपको फाइंड करना है। चलिए यहाँ पर फाइंड कर लेते हैं इनको। <coughs> सॉरी, <coughs> आपको क्या दे रखा था, एक राइट एंगल ट्राइंगल है, तो मैं पहले यहाँ पर एक राइट एंगल ट्राइंगल ही ड्रॉ कर लेती हूँ, ठीक है, नाम दे देते हैं। आपको यहाँ पर दे रखा था कि साइन थीटा जो है वो आपको यहाँ दे रखा है ट्वेंटी फोर अपॉन में ट्वेंटी फाइव। अब देखो साइन थीटा वैसे होता क्या है, मतलब पी अपॉन में बी, बी अपॉन में एच, एच अपॉन में पी, क्या होता है वो देखना पड़ेगा। तो फिर वही चीज मैं यहाँ लिखूंगी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। जब भी आप ये क्वेश्चंस करो तो प्लीज ये बोलना जरूर, वरना ये याद नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो पंडित पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो साइन मेरे पास ये होता है, तो पी अपॉन में एच है, इसका मतलब ये।
ठीक है, 90 के सामने वाला मेरा एच होता है, तो ये 25 दे रखा है, ये मुझे 24 दे रखा है। अब मुझे बाकी की रेशियोज निकालनी है, तो बाकी की रेशियोज निकालने के लिए ना मैं क्या करती हूँ, पहले ये जो नीचे का बेस है इसको निकाल देती हूँ पाइथागोरस थ्योरम से, ठीक है। तो एसी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में ए बी का स्क्वायर प्लस का बीसी का स्क्वायर हो जाएगा। पाइथागोरस थ्योरम हमें यही कहती है कि हाइपोटेन्यूज का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है ना। अभी मुझको ये दे रखा है यहाँ पर 25 का स्क्वायर हो गया और यहाँ पर कितना है 24 का स्क्वायर है, बीसी नहीं पता है, इसको ऐसे ही छोड़ दो आप। तो 25 का स्क्वायर 625 होता है। स्क्वायर्स थोड़े से याद कर लो, इस चैप्टर में बहुत काम आने वाले हैं, वरना आपको बार बार मल्टीप्लाई कर करके देखना पड़ेगा अगर आपको याद नहीं होंगे तो, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा 557, 556 प्लस बीसी का स्क्वायर आपके पास ऐसे ही रहेगा। तो 625 में से क्या करते हैं, 576 को माइनस कर देते हैं और बीसी के स्क्वायर को ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है। तो जब आप इसमें से इसको माइनस करने वाले हो तो आपका आंसर 49 आने वाला है, यहाँ पर बीसी का स्क्वायर हो गया। 49 किसका, 7 का स्क्वायर होता है, तो बीसी का स्क्वायर मैंने ऐसे ही लिखा है, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया तो बीसी कितना आ गया आपके पास, 7 आ गया। चलिए बीसी मिल गया है मुझे यहाँ पर 7। अब बाकी की अगर मैं सारी रेशियोज यहीं पर ही निकाल दूं, सबसे पहली बात करते हैं हम कॉस थीटा की। देखो ये है कॉस, ये है टेन, तो कॉस थीटा होता है मेरे पास बी अपॉन में एच, ठीक है। बेस है मेरे पास 7, एच है मेरे पास 25, कॉस थीटा आ गया। उसके बाद बात करते हैं टेन थीटा की। टेन थीटा होता है मेरे पास पी अपॉन में बी, तो पी है मेरे पास 24, याद रखिएगा ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेन्यूज है और ये बेस है, ये पाइथागोरस थ्योरम ही लगी हुई है, ठीक है। अब बेस मेरे पास कितना है 7। अब साइन के बाद साइन का उल्टा कॉसेक था ना, तो कॉसेक थीटा आप चाहो तो इससे भी निकाल सकते हो एच अपॉन में पी करके, और आप चाहो तो डायरेक्ट रेसिप्रोकल भी लिख सकते हो साइन का, ठीक है। सेम ऐसे ही जो सेक थीटा है वो आपके पास है एच अपॉन में बी, तो वो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर 25 अपॉन में 7 आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ तक अभी रह गया आपके पास कॉट थीटा, तो कॉट थीटा आपके पास क्या होगा, बी अपॉन में पी होगा, क्योंकि वो टेन थीटा का उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है, तो 7 अपॉन में 24। एक बार देखें आंसर्स, आंसर्स आपको ये दे रखे हैं, ये पहले आपके वो बेस निकाल दिया है 7, बाकी की ये सारी रेशियोज आपको निकाल के दिए, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल दे रखा था, चलो कंप्लीट हो गया है, बस एक ही एग्जाम्पल दिया है, बाकी क्वेश्चंस दिए हैं करने के लिए। चलो देखते हैं ट्राई और सेल्फ में आपसे क्या कह रहे हैं यहाँ। In a right angle triangle, sin theta is equal to 5 upon 13, find all the trigonometry ratios of the for the triangle. Same question है, बस sin theta की वैल्यू चेंज कर दी है, इस बार 5 अपॉन 13 दे दिया, पिछली बार 24 अपॉन 25 दी थी, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर करते हैं इसको। तो sin theta आपको इस बार कितना दे रखा है, 5 अपॉन में 13, राइट एंगल ट्राइंगल ही होगा, तो राइट एंगल ट्राइंगल मैं यहाँ पर एक ड्रॉ कर लेती हूँ अपनी मर्जी से, इसको एक नाम भी दे दूंगी मैं यहाँ पर ए बी सी, आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। अभी सबसे पहली बात तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसको तो भूलना ही नहीं है हमें, है ना। तो ये आपको दे रखा है पी अपॉन में एच, ठीक है। तो पी आपके पास हो गया 5 और एच आपके पास कितना हो गया 13।
ये आपके पास पी है, ये आपके पास एच है। मैं यहाँ पर सर्कल में इसलिए लिख रही हूँ ताकि अभी न्यू चैप्टर है, आपको धीरे धीरे कंसेप्ट क्लियर होंगे तो ये आपको याद हो जाए, ठीक है। आप कॉपी में इसको मत लिखिएगा। अब बात आती है सबसे पहले बीसी निकाल लेते हैं, तो वो कैसे निकलेगी, एसी का square is equals to AB का स्क्वायर प्लस का बीसी का स्क्वायर, ठीक है। एसी कितना है आपके पास थर्टीन का स्क्वायर, एबी कितना है आपके पास फाइव का स्क्वायर, बीसी कितना है आपके पास नहीं पता, छोड़ दो नहीं पता तो। थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, बीसी का स्क्वायर ऐसे ही रहने वाला है। वन सिक्सटी नाइन माइनस का ट्वेंटी फाइव कर देते हैं, यहाँ पर बीसी का स्क्वायर आपके पास ऐसे ही रहने वाला है। नाइन में से फाइव गया फोर, सिक्स में से टू गया फोर और वन ऐसी है, यहाँ पर आ जाएगा बीसी का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ तक। अब ये हो जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर, स्क्वायर थोड़े से याद होने चाहिए आपको, अप टू थर्टी तो याद होने ही चाहिए ताकि कैलकुलेशन ईजी हो जाए आपके लिए। तो बीसी आपके पास यहाँ से कितना निकल गया है, ट्वेल्व निकल गया, ठीक है। मुझे सारी रेशियोज निकालनी है, यहाँ पर निकाल लूँ मैं रेशियोज ताकि ये पंडित बद्री प्रसाद मुझे दिखता रहे और मैं पुट कर लूँ। आप इसके नीचे कीजिएगा अपने कॉपी में, ठीक है। साइन थीटा तो खैर मुझे पहले से ही पता था, मैं एक बार फिर भी लिख देती हूँ, फाइव अपॉन में थर्टीन है। अब बात करते हैं हम अपने कॉस थीटा की, तो कॉस थीटा होता है मेरे पास बी अपॉन में एच, ठीक है। तो बेस मेरे पास यहाँ ट्वेल्व है, एच मेरे पास यहाँ पर थर्टीन है। टेन थीटा की बात करते हैं तो टेन थीटा होता है मेरे पास पी अपॉन में बी, तो पी मेरे पास यहाँ पर फाइव है और बी मेरे पास यहाँ ट्वेल्व है। कॉसेक थीटा मेरे पास क्या होता है यहाँ पर, वो होता है मेरे पास एच अपॉन में पी, तो एच मेरे पास थर्टीन है, पी मेरे पास फाइव है, ठीक है। क्रॉस चेक भी कर सकते हो, साइन थीटा का रेसिप्रोकल है ये। तो सेक थीटा मेरे पास क्या होता है यहाँ पर, एच अपॉन में बी होता है, एच मेरे पास थर्टीन है और बी मेरे पास ट्वेल्व है। उसके बाद बात करते हैं हम कॉट थीटा की, तो कॉट थीटा मेरे पास क्या होता है, बी अपॉन में पी होता है, ठीक है। एक बार देख लो, बी अपॉन में पी ही है, बी मेरे पास यहाँ पर ट्वेल्व है और पी मेरे पास यहाँ फाइव है। बाकी ये रेशियोज निकालनी थी, हमने सारी रेशियोज यहाँ पर निकाल दी। क्लियर क्वेश्चन नंबर वन। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाते हैं। कह रहे हैं find sec theta, cot theta and cos theta when tan theta. अब आपको साइन थीटा ना देके ना टेन थीटा दे दिया है, पर निकालने आपको बाकी के ये हैं ratio, sine sec theta, cot theta और कॉस थीटा। चलिए देखते हैं, यहाँ करते हैं। टेन थीटा दिया है फिफ्टीन अपॉन एट, तो क्वेश्चन नंबर टू में आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, tan theta is equals to fifteen upon में एट, ठीक है। सबसे पहली बात वही चीज, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसे हम नहीं भूल सकते हैं। तो ये आ जाएगा पी अपॉन में बी, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पर एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लूँ, राइट एंगल ट्राइंगल, क्योंकि उसी में लगा होगा ये पी अपॉन में बी, तो ठीक है, इसको नाम दे देती हूँ मैं ए बी सी। अब देखो पी मेरे पास ये आ जाएगा फिफ्टीन दे रखा है, बी मुझे एट दे रखा है। ऐसा करते हैं अब पहले एच निकाल लेते हैं। ये पी है आपके पास, ये बी है आपके पास और यहाँ पर एच आ जाएगा। तो एच आएगा कैसे, ए सी का स्क्वायर जो है वो किसके बराबर है, ए बी के स्क्वायर के प्लस बी सी के स्क्वायर के, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो ए सी का स्क्वायर is equals to fifteen का स्क्वायर हो जाएगा प्लस यहाँ पर आ जाएगा एट का स्क्वायर, ठीक है। अब फिफ्टीन का स्क्वायर आप देख लो बार बार स्क्वायर्स आ रहे हैं, इसलिए मैं आपको हर क्वेश्चन में बोल रही हूँ कि स्क्वायर्स आपको थोड़े से याद होने चाहिए। तो ये हो जाएगा टू टू फाइव और यहाँ पर आ जाएगा एट एट जा सिक्सटी फोर, ये हो गया मेरा एसी का स्क्वायर। तो यहाँ से देखा जाए एसी का स्क्वायर कितना आ जाएगा, आप टू टू फाइव में क्या करो, उसमें सिक्सटी फोर को प्लस कर दो तो आपका आ जाएगा two eighty nine, five plus four nine, two plus six eight और टू, ठीक है।
तो टू एटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, वो होता है आपका सेवनटीन का स्क्वायर। स्क्वायर से स्क्वायर कट कर दो तो एसी आपके पास निकल के आ गया यहाँ पर सेवनटीन। चलो अब आपको कुछ रेशियोज यहाँ फाइंड करनी है तो मैं यहाँ पर फाइंड करूँ, आप इसके नीचे लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर है सेक थीटा, कॉट थीटा और कॉस थीटा। सेक थीटा तो देखो साइन कॉस टेन और कॉस का उल्टा होता है ना, तो ये हो गया एच अपॉन में बी, तो एच है मेरे पास सेवनटीन, बी है मेरे पास एट, और कौन से थे, कॉट और कॉस था। कॉट थीटा तो मैं डायरेक्ट ही लिख सकती हूँ, टेन थीटा का उल्टा होता है बी अपॉन में पी, टेन थीटा मुझे गिवन था यहाँ पर, तो ये एट अपॉन में फिफ्टीन हो गया है, ठीक है। और कॉस थीटा जो मेरे पास होता है वो होता है बी अपॉन में एच, तो बेस मेरे पास एट है और एच मेरे पास कितना है, सेवनटीन है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे क्या कह रहा है, in triangle P Q R angle Q is equal to ninety degree, if sine theta is three by four then show that cos theta plus cos theta नहीं है यहाँ, cos A plus sine C is equal to this. थोड़ा घुमा दिया है क्वेश्चन को, ठीक है, लगेंगी Trigonometry रेशियोज ही, इसमें मत आप सोचेगा कि कुछ नया कंसेप्ट है, नहीं। चलिए देखते हैं, एक छोटी सी चीज नई यहाँ सीखनी पड़ेगी। सबसे पहली बात आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि आपको क्या करना है, अच्छा एक सेकेंड, यहाँ पर आपको पी दे रखा है ना थ्री बाय फोर, ठीक है ठीक है, एक मिनट। देखो यहाँ पर ना पता है क्या है, आपको ट्रायंगल तो पी क्यू आर दे रखा है, लेकिन जो नीचे आपको लिख के दिया ना वो दिया कॉस ए और साइन सी, ए और सी तो हमारे पास ट्रायंगल ही नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ करेक्शन है, आप अपने टीचर से कंफर्म कर लीजिएगा कि ए और सी की जगह क्या आएगा। फिलहाल मैं यहाँ पर इसको ए की जगह पर मैं पी कर रही हूँ और सी की जगह पर मैं आर कर रही हूँ, क्योंकि अगर ट्रायंगल होता तो वो ए बी सी होता, तो ए के नीचे पी लिखा हुआ है, सी के नीचे आर लिखा है, तो मैंने उसके अकॉर्डिंग इन्हें चेंज कर दिया है क्वेश्चन को। आप अपनी टीचर से एक बार कंफर्म कर लीजिएगा कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या करेक्शन है। तो मैं अब इसके अकॉर्डिंग आपको ये क्वेश्चन समझा रही हूँ, फिर जब आपको आपकी टीचर बताएगी तो उसके अकॉर्डिंग आप उसे कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर देखते हैं कि हमारे पास एक ट्राइंगल है पी क्यू आर, तो पहले एक ट्राइंगल बना देते हैं पी क्यू आर। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे पास ये थ्री, राइट एंगल ट्राइंगल है पी क्यू आर, तो मैंने यहाँ पर एक ट्राइंगल बना दिया है P Q R, right angle है किस पे, क्यू पे है, तो मैंने इसे पी ले लिया, इसको क्यू ले लिया और इसको आर ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पर बना दिया नाइनटी। आपको कह रहा है जो साइन पी है वो दे रखा है थ्री बाय फोर। अब देखो साइन पी ये वाला ये, तो जब भी आपको कोई एंगल ऐसे मेंशन करके देना, जैसे आपको यहाँ दिया है sine P is equal to three by four, angle mention किया है ना, पी लिख के दिया है ना, तो इसके सामने वाला ना हमेशा परपेंडिकुलर होता है, हाइपोटेन्यूज कभी भी चेंज नहीं होता, वो हमेशा नाइन्टी के सामने वाला रहता है हमेशा। तो आप सोच रहे होंगे फिर चेंज क्या हुआ, तो अभी तक अगर आप देखते हैं फिलहाल साइन पी को आप भूल जाते हैं तो पी क्यू जो है ना वो आपकी परपेंडिकुलर होती और क्यू आर आपका बेस होता है ना, लेकिन इस बार इन्होंने क्वेश्चन में यहाँ साइन पी लिखा है, तो जो एंगल है ना उसके सामने वाली जो साइड होती है वो हमेशा परपेंडिकुलर होती है, तो फिर ये क्या बचा, ये बेस बचा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर अगर मैं लिखूं अपना पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो ये मेरे पास क्या होता है, पी अपॉन में एच होता है। तो पी मुझे यहाँ पर ये थ्री दे रखा है और एच मुझे यहाँ पर ये फोर दे रखा है। गलती से भी आप पी क्यू को परपेंडिकुलर मत मान लीजिएगा, वो गलत हो जाएगा आपका। तो जिस एंगल की वो बात करता है, अभी तक हम थीटा थीटा ये माइंड में था हमारे, sine theta cos theta tan theta sec theta, लेकिन अब वहां से थीटा वर्ड हट चुका है, ए बी सी या पी क्यू आर आ रहा है, तो ट्रायंगल में वही देखा जाएगा। तो पी के सामने वाली साइड हमेशा परपेंडिकुलर होगी, फिर जो भी एंगल दिया है उसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। हाइपोटेन्यूज कभी चेंज नहीं होगा, तीसरी साइड जो बची वो बेस रह जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो अब हम क्या करते हैं, पहले पी क्यू निकाल लेते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। तो वो कैसे निकलेगी, पी आर का square is equals to P Q का स्क्वायर प्लस का क्यू आर का स्क्वायर, ठीक है। पी आर आपके पास कितना है, फोर है, तो फोर का स्क्वायर लिख देते हैं यहाँ पर। पी क्यू आपके पास कितना है, नहीं दिया है, मुझे फाइंड करना है, ठीक है। और क्यू आर आपके पास कितना है, थ्री, तो थ्री का स्क्वायर, तो फोर फोर जा सिक्सटीन आ जाएगा, यहाँ पर पी क्यू का स्क्वायर आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन आ जाएगा। सिक्सटीन में से नाइन को माइनस कर देते हैं, यहाँ पर पी क्यू का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब जब आप सिक्सटीन में से नाइन को माइनस करोगे ना, तो आपके पास एक परफेक्ट स्क्वायर आएगा क्या, कि जो किसी का परफेक्ट स्क्वायर हो रहा हो नहीं आएगा, वहां पर सेवन ही रह जाएगा। तो कोई बात नहीं, आप उसको सेवन ही रहने दो। यहाँ से जैसे ही आपके पास रूट हटेगा ना, तो यहाँ स्क्वायर हटेगा तो यहाँ रूट लग जाएगा। तो जो आपके पास बेस निकला ना, वो रूट सेवन निकला है, ठीक है। अब आपको फाइनली यहाँ पर करना क्या था, आपको प्रूव ये करना था cos P plus sine R. पहले मैं इतना लिख देती हूँ यहाँ, टीचर से कंफर्म जरूर कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो cos P plus sine R, cos P plus sine R is equal to root seven by two, ठीक है ना। अभी मैंने आपको बोला जो एंगल आपको दिया होगा ना उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है परपेंडिकुलर कौन सा है और बेस कौन सा है। सबसे पहली बात दोबारा यहाँ पर मैं एक बार लिख लूँ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। अब कॉस के लिए मेरे पास आएगा बी अपॉन में एच चाहिएगा, प्लस साइन आर के लिए मुझे यहाँ पर ये पी अपॉन में एच चाहिएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ध्यान से समझना बिल्कुल, कॉस पी, तो पी वाले पे देखो, पी के सामने वाला क्या होगा आपके पास, परपेंडिकुलर होगा। तो आपको चाहिए क्या यहाँ पर, आपको बेस और हाइपोटेन्यूज चाहिए, तो सेम वही रहेगी, बेस है रूट सेवन और हाइपोटेन्यूज है फोर, तो यहाँ आ जाएगा रूट सेवन और यहाँ आ जाएगा फोर, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पर, अब यहाँ कह रहे हैं साइन आर, तो अब आप आर से देखोगे, पी से नहीं देखोगे, ठीक है ना। तो देखो मैं यहाँ पर बताती हूँ आपको, ये है आर, ठीक है। तो अब हुआ क्या, आर के सामने वाला आपका क्या बन गया है, परपेंडिकुलर बन गया है, और ये वाला आपका बेस बन गया है। हाइपोटेन्यूज कभी भी चेंज नहीं होता, मैं बार बार बोल रही हूँ ये चीज, हाइपोटेन्यूज चेंज नहीं होता। कई बच्चे हाइपोटेन्यूज को भी चेंज कर देते हैं और गलत हो जाता है, ठीक है। तो अब आपके लिए P बन गया है रूट सेवन और B बन गया है थ्री। तो देखो यहाँ पर P बन गया है आपके लिए रूट सेवन, अब B बन गया था थ्री, लेकिन B नहीं चाहिए यहाँ, मुझे H चाहिए, H तो फोर है तो फोर ही रहने दो फिर इसको, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा रूट सेवन बाई टू, ठीक है। आपको प्रूफ करना है ना इक्वल, वही मैं यहाँ पर कर दूँ। रूट सेवन और रूट सेवन हो जाएगा टू रूट सेवन, नीचे का फोर ऐसे ही आपके पास यहाँ आ गया रूट सेवन बाई टू। इस टू से इसको कट किया तो टू आ गया, तो यहाँ पर आ गया रूट सेवन अपॉन में two is equal to root seven upon में टू, ठीक है। दोनों प्रूव हो गए, हेंस प्रूफ।
क्लियर? चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। आपसे यहाँ क्या कह रहा है, fill in the fill the following table for the given triangle. अच्छा, आपको साइन थीटा रेशियोज लिखनी है, ये दे रखा है। पहले यहाँ लिख देते हैं पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इस ये भी मेंशन कर देते हैं, ये एच है आपके पास, ये पी है आपके पास, थीटा यहाँ दिया है ना, थीटा के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है और ये आपके पास बेस है। क्लियर? चलिए साइन के लिए ये है, कॉस के लिए ये है, टेन के लिए ये है। तो साइन है पी अपॉन में एच, तो पी है मेरे पास थ्री और एच है मेरे पास फाइव, ठीक है। कॉस है मेरे पास बी अपॉन में एच, बी है मेरे पास फोर और एच है मेरे पास फाइव। कॉसेक है मेरे पास, कॉसेक नीचे साइन का उल्टा होता है ना, तो एच अपॉन में पी कर देते हैं, तो एच अपॉन में पी कर दिया है। सेक कॉस का उल्टा होता है ना, तो एच अपॉन में बी कर देते हैं, तो एच ये रहा और बी एच अपॉन में बी कर देते हैं ना, तो बी मेरे पास फोर है, ठीक है। टेन थीटा होता है पी अपॉन में बी, तो पी है मेरे पास थ्री और बी कितना है, बी बी है मेरे पास फोर। अब ये इसका उल्टा होता है तो बी है फोर और ये है थ्री, हो गया फिर। सिर्फ ये याद रखना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर मैचिंग करनी है। चलो देखते हैं। तो कह रहा है कॉसेक थीटा क्या होता है, one upon sine theta. Tan theta क्या होता है, one upon tan theta, one upon cot theta. लेकिन उसे साइन अपॉन कॉस भी कह सकते थे, ये हमने स्पेशल केस में जाना था, है ना, तो यहाँ पर यही गिवन है तो ये सेकंड लेते हैं। सेक थीटा क्या होता है, वन अपॉन में सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का ना, तो वन अपॉन में कॉस थीटा। अब वन अपॉन में सेक थीटा क्या होता है, कॉस का उल्टा होता है, तो यहाँ आ जाएगा कॉस थीटा, ये रहा फोर्थ वाला। कॉट थीटा क्या होता है, वन अपॉन में टेन थीटा, कॉट टेन का उल्टा है, टेन कॉट का उल्टा है, तो यहाँ आ जाएगा फाइव। क्लियर? तो वर्कशीट कंप्लीट हो गई है। कहीं पर भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज मैं आपको कोई होमवर्क नहीं दे रही हूँ। हाँ, एक चीज़ ज़रूर कहूँगी मैं आपको, मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको ये वर्कशीट जिस इसमें जितने भी टॉपिक्स थे अच्छे से क्लियर हुए या नहीं हुए, क्योंकि अगर आपको कोई डाउट रहेगा तो मैं आपको नेक्स्ट वर्कशीट में पहले वो डाउट क्लियर करूँगी, ठीक है। अगर आप ये वर्कशीट अच्छे से समझेंगे पूरी, प्लस जो मैंने आपको वीडियोस बताई हैं जिनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है वो देखेंगे तो आपको डाउट रहेगा नहीं। तो कमेंट करके सभी बच्चे ज़रूर बताइएगा कि वर्कशीट आपको अच्छे से क्लियर हुई या नहीं हुई, ठीक है। अब हम अपनी जो नेक्स्ट वर्कशीट है ना वो अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी ना तो कमेंट के साथ साथ लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you.